भाई Xiaomi means धमाका, बड़ा बड़ा धमाका, और भाई Xiaomi means नया नया फोन का लॉन्च होना। भाई Xiaomi कुछ दिन पहले हमें एक धमाका दे दिया था। भाई Redmi Y one का सक्सेसर Redmi Y two Bharat में लॉन्च कर दिया था और अभी हाल ही में लॉन्च करने वाला है Xiaomi भाई चाइना में पच्चीस जून को M I pad के साथ Redmi six Pro। इसके बारे में बहुत सारे लीक्स इमेजेस, र्यूमर्स और बहुत सारी कंफ्यूजन हो रहा था, पर अभी हाल ही में Redmi six Pro का लाइव इमेजेस और लाइव अनबॉक्सिंग इमेजेस आ गया, यानी ये फोन लॉन्च होने वाला है कब? भाई चाइना में पच्चीस ऑफ जून को। आज इस वीडियो में मैं आपको Redmi six Pro की कुछ नए फीचर्स, स्पेसिफिकेशन, प्राइस क्या होने वाला है इंडिया में, चाइना से इंडिया में कब तक लॉन्च होगा, ये सारी डिटेल्स आपको बताऊंगा। भाई मुझे बहुत ही बहुत ही दुख होता है भाई Xiaomi हर एक प्रोडक्ट्स चाइना में भाई पहले क्यों लॉन्च करता है? आपके पास ये भाई इसका उत्तर है, जरूर देना। भाई चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बाय the way मेरा नाम है सुमन और आप देख रहे हो Gadgets Wala। तो चलुन करबो ना देरी, शुरू करी ताड़ाताड़ी।
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden.
भाई पच्चीस ऑफ जून को Xiaomi Redmi six Pro, हो सकता है ये Redmi Note five Pro का सक्सेसर है, ये लॉन्च होने वाला है कहां पर? चाइना पर पच्चीस ऑफ जून को। भाई चलिए इसके बारे में थोड़ा सा कुछ स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं और आपको ये बता दें भाई Redmi six Pro का लाइव अनबॉक्सिंग इमेजेस आ चुका है। भाई आप स्क्रीन पे देख सकते हो भाई आपको प्रोडक्ट के साथ क्या मिलता है। पहले आप देख लीजिए प्रोडक्ट के साथ आपको एक केस मिलता है। ये जो सिलिकॉन केस है ये हमें हर एक प्रोडक्ट के साथ देखने को मिल रहा है Xiaomi की तरफ से, चाहे वो Redmi Note five Pro हो या Redmi Y two। और आपको एक charger, U S B data cable मिलता है। चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं। भाई Redmi six Pro में आपको five point eight four inches का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, फुल व्यू डिस्प्ले के साथ। Nineteen is to nine aspect ratio वाला डिस्प्ले होगा इसका और टू पॉइंट फाइव डी का कर्व ग्लास। पर जो अच्छा फीचर्स इसमें दिया गया है, आप नॉच को हाइड भी कर सकते हो और इसमें वर्चुअल स्क्रीन भी दिया गया है। इस तरह का फीचर्स आपको वन प्लस सिक्स और Huawei का P twenty Pro में देखने को मिल गया था और Nokia x six में भी ये फीचर्स नहीं दिया गया है, पर अपडेट से आपको ये फीचर्स मिल जाएगा। तो आप Redmi six Pro में भाई जो नॉच है, अगर आपको पसंद नहीं है वो नॉच वाला डिस्प्ले, आप इसको भाई रिप्लेस भी कर सकते हो, यानी आप इसको डिसेबल भी और हाइड भी कर सकते हो। चलिए अगर मैं यहाँ पे डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो ये जो Redmi six Pro है वो Redmi Note five Pro की तरह और Redmi Y to के तरह ही देखने को भाई मिल रहा है। आपको पीछे में फिंगरप्रिंट सेंसर और ये जो पीछे का बॉडी है ये मेटल डिजाइन है, यानी मेटल यूज किया गया है इसमें। और आपको ऊपर और नीचे भाई एंटेना बैंड लाइंस देखने को मिलेगा और यहाँ पे प्लास्टिक यूज किया गया है गुड नेटवर्क रिसेप्शन के लिए। भाई डिजाइन मुझे उतना खास नहीं लगा। Redmi Note five Pro और Redmi Y to का रिप्लेसमेंट हो सकता है ये फोन। चलिए अगर मैं यहाँ पे बात करूं रैम एंड रोम की, तो ये सुनने में आ रहा है ये फोन आपको थ्री वेरिएंट्स पे मिल जाएगा, दो जीबी रैम और सोलह जीबी की रोम के साथ, तीन जीबी रैम और बत्तीस जीबी रोम के साथ और चार जीबी रैम चौसठ जीबी रोम के साथ। आपको इस फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलेगा, यानी आप एट ए टाइम एक सिम यूज कर सकते हो, उसके साथ एक माइक्रो एस डी कार्ड, या तो आप दो सिम यूज कर सकते हो। भाई अगर मैं इसमें प्रोसेसर की बात करूं, वही आपको Redmi Y to की तरह, Redmi Note five की तरह दो साल पुराना प्रोसेसर दिया गया है। यानी भाई यहां पे आपको Qualcomm Snapdragon six twenty five processor मिलता है जो कि ऑक्टा कोर बेस्ड है और ये टू गीगाहर्ट्ज पर चलता है और फोर्टीन नैनोमीटर फिनफेट टेक्नोलॉजी पर बनाया गया है। मैं ये नहीं कह रहा हूं प्रोसेसर अच्छा नहीं है, पर आज के जमाने में ये थोड़ा सा ओल्ड है। भाई फिर से आपको ये कह दूं, आपको यहां पे Adreno five oh six G P U मिलेगा। गेमिंग एक्सपीरियंस आपको प्राइस के हिसाब से अच्छा ही मिलने वाला है। अगर मैं यहां पे कैमरा की बात करूं तो आपको इस फोन में भी दो कैमरास मिलता है। एक बारह मेगापिक्सल का जो प्राइमरी कैमरा इस पे यूज किया गया है वन पॉइंट टू फाइव माइक्रोन का पिक्सल और इसका एपर्चर है एफ टू पॉइंट टू। दूसरा जो कैमरा है इसमें यूज किया गया है फाइव मेगापिक्सल कैमरा और इसका एपर्चर भी है एफ टू पॉइंट टू और आपको dual tone dual L E D flash मिल जाएगा। सामने में दिया गया है या तो फाइव मेगापिक्सल का कैमरा या तो एट मेगापिक्सल का कैमरा और एक एल ई डी फ्लैश आपको देखने को मिल जाएगा। और सामने का जो एपर्चर है कैमरा की वो है एफ टू पॉइंट टू। अगर मैं यहाँ पे बैटरी की बात करूं तो इस फोन में आपको फोर थाउजेंड एम एच का बैटरी दिया गया है और मेरा मानना यह है भाई आपको फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी से भाई डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप जरूर मिल जाएगा, क्योंकि प्रोसेसर उतना हेवी नहीं है और ऑप्टिमाइज भी है। और आपको यहां पे जो स्क्रीन मिलता है वो भी फाइव पॉइंट एट फोर इंचेस का, तो मेरा मानना है आपको डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप जरूर मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पे ओ एस की या ऑपरेटिंग सिस्टम की। इस फोन में आपको एंड्रॉइड ओरियो एट पॉइंट वन मिल जाएगा और उसके ऊपर आपको M I U I nine का सपोर्ट भी मिल जाएगा। जब अपडेट आएगा बहुत जल्द आपको M I U I ten भी इस फोन में देखने को मिल जाएगा। इस फोन में आपको यू एस बी टाइप से तो नहीं देखने को मिलेगा, आपको नॉर्मल यू एस बी पोर्ट भी मिलेगा। फास्ट चार्जिंग है कि नहीं ये भी भाई कंफर्म नहीं है। मैं यहां पे अगर बात करूं कुछ और फीचर्स की तो आपको I R blaster मिल जाएगा और सभी सेंसर्स भी मिल जाएगा, जैसे कि भाई accelerometer sensor, proximity sensor, ambient light sensor, भाई जायरोस्कोप और हॉल सेंसर, और आपको ई कॉम्पास भी देखने को मिल जाएगा, मैग्नेटोमीटर भी देखने को मिल जाएगा।
यानी आपको इस फोन में वीआर हेडसेट का सपोर्ट और थ्री सिक्सटी डिग्री वीडियोस आप यूट्यूब से देख पाओगे। अगर मैं यहां पे बात करूं और कुछ फीचर्स की तो आपको इस फोन में फेस अनलॉक का फीचर्स भी दिया गया है। तो ये जो टोटल पैकेज है ये बहुत ही बढ़िया होने वाला है। मैं इसको खरीदने वाला हूं क्योंकि मैं स्पेसिफिकेशन से उतना ज्यादा इंप्रेस तो नहीं हुआ हूं, यानी प्रोसेसर से, पर इसका जो नॉच वाला डिस्प्ले है ये आप हाइड कर सकते हो, ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और Nokia x six में भी आपको ये फीचर्स अपडेट के बाद मिल जाएगा, हालांकि ये लॉन्च नहीं हुआ है, बहुत जल्द लॉन्च होगा। तो भाई ये इसका प्राइस क्या है? अब भाई इसका प्राइस सुनने में ये आ रहा है दो जीबी और सोलह जीबी का, यानी बेसिक जो मॉडल है इसका प्राइस टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास रहेगा। मेरे हिसाब से दो जीबी सोलह जीबी टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड अगर हो तो ये अच्छा डील्स नहीं है। अगर इसका प्राइस तीन जीबी बत्तीस जीबी वाला का है तो ये फोन भाई गजब का फोन होगा। हालांकि अभी भी कंफर्मेशन नहीं है प्राइस के बारे में, पर चाइना युआन के हिसाब से इसका प्राइस टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो सकता है भारत में। तो देखते हैं, ये देखने वाली बात है भाई Xiaomi India में ये कब तक लॉन्च करेगा, किस प्राइस में लॉन्च करेगा। और मैं ये भी आपको कह सकता हूं भाई ये फोन कब तक इंडिया में आ जाएगा, इसके बारे में भी कंफर्मेशन नहीं है। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून को चाइना में आ जाएगा। उसके बाद आप ये भाई मान के चल सकते हो आपको दो महीने के अंदर ये फोन या एक महीने के अंदर लॉन्च हो सकता है इंडिया में। तो फिलहाल देखने वाला बात यह है कि कब तक ये इंडिया में आएगा। जब आएगा इसका फुल डिटेल्स रिव्यू भी आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर हां तो आप प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइएगा, क्योंकि इससे आपको हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। भाई आपका क्या कहना है, ये फोन आपको अच्छा लग रहा है स्पेसिफिकेशन वाइज, तो आपका कमेंट जरूर शेयर कीजिएगा मेरे साथ। और आपको भी बहुत सारे व्यूअर्स को बहुत सारा ज्ञान है भाई मोबाइल के बारे में, तो आपका भाई कमेंट शेयर कीजिएगा इसका प्राइस क्या हो सकता है इंडिया में। তো আজকের মতন এটুকুন, আবার দেখাবে আরেকটি নতুন ভিডিওতে খুব তাড়াতাড়ি। ততক্ষণের জন্য খুব ভালো থাকবেন, খুব ভালো রাখবেন সবাইকে। ধন্যবাদ।